नमस्कार, स्वागत है आपका Face To Face में। आपके साथ मैं हूं श्वेता मिश्रा। आज हमारे साथ बेहद खास शख्सियत मौजूद हैं जो किसी परिचय के मोहताज नहीं है। जी हां, हमारे साथ है हरिदेव जोशी पत्रकारिता विश्वविद्यालय के संस्थापक कुलपति Om Thanvi जी। बहुत स्वागत है सर हमारे इस शो में। दो साल अभी मार्च में ही यूनिवर्सिटी को पूरे हो गए हैं। आठ तारीख को आपने कुलपति के तौर पर पदभार ग्रहण किया था। पत्रकारिता की शुरुआत जब आपने की और कुलपति तक का सफर कैसे देखते हैं?
तो मुझको तो अपने काम का एक तरह से ये विस्तार ही लगता है, इसमें कोई भेद नहीं है। लोगों को ज़रूर लगता है कि कुलपति का पद है और कोई पद है, इस ढंग की बात नहीं है।
जी।
सच्चाई तो ये है कि मैं आ, किसी राष्ट्रीय अखबार के संपादक से कुलपति के पद को बड़ा नहीं मानता हूँ। ये एक ज़िम्मा है और जब मुझको आ, ये ज़िम्मा ऑफ़र हुआ, इसका मैंने आवेदन तो नहीं किया था, मुझको राज्य सरकार की तरफ से जब कहा गया तो मैं बत्तीस साल बाद वापस Rajasthan लौटा।
हम्म।
तो एक ज़िम्मा समझ करके कि एक नया विश्वविद्यालय स्थापित करना है। इस विश्वविद्यालय को स्थापित करने की कोशिश सरकार ने पहले भी की थी, जो दुर्भाग्यपूर्ण परिस्थितियों में आप जानती हैं कि वो विश्वविद्यालय बंद हो गया।
जी।
नए सिरे से विश्वविद्यालय को बिल्कुल नई शुरुआत करते हुए नए कानून के तहत इसकी जब स्थापना हुई तो एक नई परिकल्पना करने का मेरे सामने अवसर था, तो मैंने उसको स्वीकार किया।
हम्म हम्म।
मैं थोड़ा अनुभव मुझको पहले जेएनयू में पढ़ाते हुए हो ही गया था एकेडमिक्स के करीब आने का, और ये मुझे और अवसर मिला तो मेरे लिए तो मुझे तो अच्छा ही लगा।
जी।
पर मुझे अपने उस पत्रकारिता के काम का ये विस्तार ही लगता है, ये कोई उससे अलग चीज़ नहीं है।
अलग से नहीं, बिल्कुल। और एक एक बड़ी जिम्मेदारी होती है जब कोई कुलपति तो होते हैं लेकिन संस्थापक कुलपति जब हो, और जैसा कि अभी आपने जिक्र भी किया कि पहले शुरू हुआ था, बीजेपी ने बंद किया, फिर गहलोत सरकार ने फिर इसकी शुरुआत की है। जिम्मेदारी बड़ी आपके कंधों पर भी इस यूनिवर्सिटी को आगे लेकर जाने के लिए, भविष्य क्या देखते हैं इसका?
देखिए, राजनीति में तो कहना मुश्किल है।
जी।
जब पिछली बार विश्वविद्यालय बना और और आप देखिए कि शायद दूसरा ऐसा उदाहरण ढूंढना मुश्किल होगा कि एक नाम से विश्वविद्यालय दो बार स्थापित हो।
हम्म हम्म।
पहले भी कुलपति थे, वो भी संस्थापक कुलपति थे, फिर एक कानून के तहत वो विश्वविद्यालय ख़त्म हो गया, नए कानून के तहत नया विश्वविद्यालय बना है।
जी।
अब पर मुझको ये उम्मीद लगती है कि अब भविष्य में, क्योंकि हम इतनी जड़ें उसकी गहरी कर देना चाहते हैं कि इसको आसान नहीं होगा कि इसके साथ में कोई इस ढंग से सोचे कि इसको बंद कर दिया जाए, क्योंकि हम लोगों ने जो योजना जिस ढंग से विश्वविद्यालय की बनाई है, और मेरे ख्याल में पहले ही साल में हम लोगों ने पीजी का सिलसिला शुरू कर दिया था, फिर यूजी का सिलसिला शुरू कर दिया, तो मतलब विश्वविद्यालय की जो शाखाएं हैं अगर इस ढंग से विस्तार लेती हैं तो मुझको लगता है कि कोई भी सरकार आए उनको लगेगा कि इसमें हमारे प्रदेश में एक तरह की ये तो प्रतिष्ठा की बात है कि पत्रकार कहाँ पर, क्योंकि पत्रकारिता का विस्तार हो रहा है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। जी।
अभी कोरोना काल में बहुत लोगों की नौकरियां चली गई हैं, बड़ा तो लोगों को लगता है कि पत्रकारिता जैसे ख़त्म होने वाली है। अगर ऐसा होता तो हमने जब ये स्नातक का कार्यक्रम शुरू किया तो हमको छात्र ही नहीं मिलते, और कई लोगों ने कहा था कि आपको छात्र मिलेंगे नहीं।
जी। हम्म हम्म।
अभी 124 छात्र अगर हमारे यहाँ पढ़ रहे हैं इस परिस्थितियों के बावजूद, तो आप भविष्य की कल्पना नहीं कर सकती हैं कि क्या-क्या नए माध्यम पत्रकारिता में आएंगे।
बात। हम्म हम्म।
तो उनकी शिक्षा दीक्षा, क्योंकि पुराना ज़माना तो है नहीं, आपको तकनीक की भी समझ चाहिए, आप में विवेक भी चाहिए।
हम्म हम्म।
वो समझ अगर एक अच्छा विश्वविद्यालय अच्छी जड़ों का बनता है तो मेरा मानना है कि कोई भी सरकार उसके साथ में खिलवाड़ नहीं करना चाहेगी।
बिल्कुल, और पत्रकारिता में शिक्षित दीक्षित आप कर रहे हैं छात्रों को, जो नई पीढ़ी आ रही है और एक बहुत इंटरेस्ट के साथ इस फील्ड को चुन भी रही है। पत्रकारिता को पेशे के तौर पर कैसे देखते हैं आप?
नहीं, मैं ये मानता हूँ कि ये बहुत ही एक ऐसा पेशा है जिसको जिसको आप नोबल प्रोफेशन कहते हैं, लेकिन अब उसका क्या हाल हो गया है ये बात, इसकी चर्चा करना एक अलग बात होगी, क्योंकि कई चीज़ों में उतार चढ़ाव चलते रहते हैं।
जी जी।
हम संस्थानों की बात कर रहे हैं, सरकारों की बात भी करते हैं, ऐसे पेशे के साथ में भी उतार चढ़ाव चलते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो अभी एक विचित्र दौर से हमारा पत्रकारिता का पेशा चल रहा है, और बल्कि कहना चाहिए कि जब किसी ज़माने में जो साख थी या पत्रकार की जो इज्जत थी, अचानक लोगों को लगता है कि बहुत इसमें समझौता हो गया, और गोदी मीडिया वगैरह तमाम जो चीज़ें आप हम लोग सुनते हैं उनमें सच्चाई है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। जी।
लेकिन मेरा मानना है कि ये जो मंथन है, ये सारा जो उतार चढ़ाव है, इसके बीच में से वापस जो रास्ता निकलेगा वो उज्जवल होगा।
हम्म। हम्म।
दूसरा, तकनीक जिस तरह से विकसित हो रही है, हमारे दौर में हम सोच नहीं सकते थे कि टेलीविज़न भी खबरें देगा, इसकी कल्पना नहीं थी।
जी।
अखबार ही खबर देने वाले, बल्कि अखबारों से पहले की का भी एक दौर था, लेकिन अखबारों के दौर में किसी ने कल्पना नहीं की थी टेलीविज़न की।
हम्म। जी।
आज भी भारत में रेडियो खबरें नहीं देता है, जबकि आप लंदन जाएं तो आपको टैक्सी में चैनल फोर पे आप पाएंगे कि आप खबरें सुन सकती हैं और चर्चाएं चल रही हैं, बहसें चल रही हैं, तो हर वक्त आप आंख गड़ा के बुद्धू बक्से की तरफ नहीं देखते रह सकते हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल रेडियो मिलेगा। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो आपको अपना काम करते हुए सुनने की जो एक सुविधा है, वो सुविधा किसान को भी है, खेती करते हुए, टैक्सी चलाते हुए भी है, काम करते हुए।
हम्म।
वो हमारे देश में अभी भी रेडियो को लाइसेंस पता नहीं क्यों नहीं दिया जाता, मुझे नहीं पता, लेकिन खबरें रेडियो नहीं देता है। लेकिन भविष्य के तौर पे जब अभी इस बीच में हमने इतना कुछ YouTube चैनल हमने देख लिए, सोशल मीडिया के अंदर हमने कई माध्यम देख लिए, ऑनलाइन यानी कितना खर्च करना पड़ता था पहले कोई भी अपनी बात कहने के लिए, आपको पूंजीपतियों की शरण में जाना पड़ता था।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अब लोगों ने, आप अजीत अंजुम को देखिए, बरखा दत्त को देखिए, उन्होंने अपने YouTube चैनल के ज़रिए अपना एक दर्शक वर्ग तैयार किया है।
हम्म। तैयार किया है, बिल्कुल।
इसी तरीके से the wire है, न्यूज़ लॉन्ड्री है, इस तरह के जो ऑनलाइन आप कहिए उनको, आप पत्रिकाएं कहें, जर्नल कहिए, जो भी कहें, उन्होंने ये जो ऑनलाइन ठिकाने बने हैं, इन कोई कागज़ की ज़रूरत नहीं है आपको, लेकिन हाँ आपको पत्रकार ज़रूर चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो इस तरह से आने वाले दौर में और क्या-क्या तकनीक हमारे सामने आएगी और किस तरीके से पत्रकारिता के रास्ते दरवाजे खुलते चले जाएंगे, तो मेरा मानना है कि पत्रकारिता की प्रतिष्ठा आने वाले दौर में बढ़ेगी ही, घटेगी नहीं।
हम्म।
ये दौर ज़रूर झंझावात का है।
हम्म, बिल्कुल। और इस दौर को आपने जिस तरह से डिस्क्राइब भी किया कि अभी है लेकिन भविष्य अच्छा है और कभी ख़त्म होने वाला नहीं है, ये आप भी मानते हैं। लेकिन चुनौतियां क्या देखते हैं आप कि बहुत सारी चीज़ें हैं, हर चीज़ों को फेस करना है। और एक बात आपने सही कही कि हर फील्ड में हर जगह सब एक से नहीं होते हैं, कुछ बहुत अच्छे होते हैं, कुछ का स्तर गिर जाता है, ये हर क्षेत्र में है। चुनौतियाँ क्या देखते हैं आप सबसे बड़ी?
नहीं, पत्रकारिता में या पत्रकारिता की शिक्षा में?
नहीं, पत्रकारिता में अभी जो पेशेवर हम जो बात कर रहे हैं।
पत्रकारिता में एक तो नैतिकता की समस्या है।
जी।
मतलब आप देखिए कि पत्रकारिता, मैंने जैसा कि कहा कि एक बहुत ही शानदार प्रतिष्ठा का पेशा है, तो इसमें सबसे बड़ी चीज़ तो ये है कि नैतिकता, एक भरोसा लोगों का जुड़ा रहता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जैसे पुराना दौर था, अब तो शायद मैं नहीं कह सकता हूँ कि लोग कहते थे अखबार में छपा है।
जी।
अगर कोई वर्तनी भी छपती थी, भाषा की कोई त्रुटि कोई कहीं पे है तो लोग कहते हैं नहीं अखबार में ऐसा छपता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
यानी अखबार भाषा का भी मानदंड था, नैतिकता का भी मानदंड था, और कई तरीके से अखबार जो है उसकी एक अलग तरह का ऑरा जिसे कहते हैं था, वो धीमे धीमे करके ख़राब हो गया।
हम्म। और बनता है, बिल्कुल।
तो चुनौतियाँ ये हैं कि आप बहुत जल्दी लोग लालच में आते हैं, सरकारें सुविधाएं देती हैं, उन सुविधाओं के आगे झूल जाते हैं।
हम्म। हम्म।
आप देख रही हैं कि गोदी मीडिया जो नाम चल पड़ा है इसलिए कि नेताओं की गोद में जाके बैठ जाते हैं।
जी।
नेताओं की पसंद की बात, झूठी बातें, झूठा प्रचार वो मीडिया करने लगता है, जो कायदे से समाज के लिए जिम्मेदार है और उसको समाज के हित की बात करनी चाहिए, वो कुछ नेताओं के हित की बात करने लगता है।
हम्म।
तो एक तो चुनौती ये है।
हम्म हम्म।
दूसरी चुनौती ये है नैतिकता के अलावा, जो ये मैं कहता हूँ कि एटिकेट्स, मॉरलिटी और एथिक्स, इनका आपके अभाव है।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन इसके साथ साथ जो चीज़ है सबसे बड़ी, भाषा की समस्या है।
हम्म हम्म।
चाहे आप टेलीविज़न में हैं, अखबार में हैं, आपका माध्यम भाषा है, आपका जो उपकरण है, जो टूल है, वो भाषा है।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
वो भाषा खराब हो गई, पतन हो गया, बल्कि कहा, कहा जाए कि लोगों को मालूम नहीं है कि सही शब्द क्या है, उनको वर्तनी की बात छोड़िए।
हम्म।
तो लोग जो कोई ज़माने में अखबार पढ़ के, पत्रिकाएं पढ़ के अपनी भाषा को सुधारते थे, आज अपनी भाषा को ख़राब करने के लिए पढ़ सकते हैं उन चीज़ों को।
हम्म। खराब।
तो ये मेरे मेरा मानना ये है कि बड़ी चुनौतियां हैं।
हम्म। बिल्कुल। और गोदी मीडिया का जिस तरह से जिक्र आपने अभी भी किया, क्या ऐसा नहीं लगता कि कुछ की वजह से बदनाम होते हैं? क्योंकि अब मीडिया को कहते हैं अब तो गोदी मीडिया यानी भरोसा करना बेकार है, वो अपने फायदे के लिए, क्या वाकई में फायदे के लिए या फिर मजबूरियां भी बन जाती है कभी-कभी?
नहीं, देखिए, आप जो मीडिया में जो दिग्गज हैं, धुरंधर हैं, बड़े-बड़े चैनलों के संपादक हैं, तो कोई लापरवाही से तो ऐसा काम कर नहीं रहे हैं, अनजाने कर नहीं रहे हैं, वो बहुत सुनियोजित ढंग से करते हैं।
जी। हम्म, हम्म। हम्म।
यानी वो अगर इस बात पे इतराते हैं, खुश होते हैं कि उन्होंने प्रधानमंत्री के साथ में सेल्फी ले ली है, तो इसमें इतराने की बात नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म।
आपको अपना वजूद खुद उसका एहसास होना चाहिए कि आप कितना बड़ा ज़िम्मा समाज ने आपके कंधों पे डाला हुआ है।
डाला।
तो आप अगर एक चापलूस व्यक्ति की तरह नज़र आएंगे तो आप एक तरीके से अपनी नहीं, उस पूरे मीडिया की शान को ख़राब करते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म।
ये लोग समझ नहीं पाते हैं। इसलिए आप जानती हैं कि अगर अभी नाम गिनाना शुरू करें तो हम कम से कम बीस ऐसे बड़े टीवी के पत्रकारों के नाम गिना सकते हैं जो बिल्कुल सरकार की गोद में बैठे हुए हैं।
हम्म।
लोग जानते हैं कि कुछ भी कहते हैं तो ये सरकार की साख बढ़ाने के लिए कहते हैं, ये समाज के लिए नहीं कहते हैं।
हम्म।
किसान आंदोलन चल रहा है तो किसानों के खिलाफ चले जाएंगे, यानी एक तरीके से अपने खिलाफ चले जाएंगे, क्योंकि किसान के खिलाफ जाने का मतलब है अपने खिलाफ जाना, लेकिन वो किसान के खिलाफ चले जाएंगे क्योंकि उनको कहीं वफादारी और जगह निभानी है।
हम्म। हम्म। अपने खिलाफ। हम्म।
तो ये मेरा मानना ये है कि ये जो जिसको मैंने पतन शब्द बहुत सोच समझ के इस्तेमाल किया कि आपके चरित्र का अगर पतन है तो ये दोबारा कैसे ये उठेगा, सुधरेगा, देखने की बात है।
हम्म, हम्म। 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 और यही वजह हो सकती है कि मीडिया से विश्वसनीयता खत्म हो रही है लोगों की, कहीं ना कहीं वो जो प्रभाव पहले था वो प्रभाव अब नजर नहीं आता, या एक क्वेश्चन मार्क लग जाता है।
नहीं, मैं ये तो नहीं कहता हूँ कि विश्वसनीयता खत्म हो रही है।
हाँ।
आपने बीच में अच्छी बात कही थी कि कुछ पत्रकार हैं, सारे तो ऐसे नहीं हैं, सभी लोग ऐसा काम नहीं कर रहे हैं, कुछ लोगों को मजबूरी में भी करना पड़ रहा है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल ठीक, हाँ। नहीं करता।
बीच बीच में कुछ लोगों ने जो है वो अखबार छोड़े हैं, चैनल छोड़े हैं, कुछ को निकाल दिया गया है, वो बात दूसरी है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
कुछ ने खुद ही छोड़ दिया क्योंकि उनकी आत्मा गवाही नहीं दे रही थी कि हमको ये काम करना पड़ रहा है।
छोड़ दिया। हम्म, हम्म।
खबर लेने के लिए आप आदमी को अखबार में या टेलीविज़न में रखें और उसको कहें कि तुम विज्ञापन लेने चले जाओ।
हम्म, हम्म।
आप अखबार में संपादक को रखें और मार्केटिंग का आदमी आके उसको सिखाए कि ये भाषा आपको लिखनी चाहिए क्योंकि लोग तो ये भाषा समाज में बोलते हैं, आपको ये चीज़ें छापनी चाहिए क्योंकि लोग ये देखना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। बोलते हैं। हम्म, हम्म।
तो एक उल जुलूल किस्म की पत्रकारिता करनी पड़ेगी मजबूरी में।
पत्रकारिता, हाँ। हम्म, बिल्कुल, हाँ।
पर कुछ लोग मजबूरी में करते हैं, कुछ लोग करने से मना कर सकते हैं। लेकिन जिस चीज़ के लिए पहले संरक्षण मिलता था मीडिया को, वो आजकल है नहीं, और सब जगह कॉन्ट्रैक्ट कल्चर आ गई, तो वो ठेकेदारी वाला काम हो गया कि आपने अगर मालिक के इशारे के हिसाब से काम नहीं किया और जो काम वो कहना चाह रहा है, तो आपको अपने बच्चों का भी ख्याल रखना है, कोई मकान भी आपने ले रखा होगा, कोई और साधन आपको चाहिए।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म, हम्म।
तो ये जो मजबूरियां हैं, ये मजबूरियां उन लोगों के सामने हैं। तो अपने स्वभाव से पत्रकार जो है वो बेईमान नहीं है, हर पत्रकार जो है उसके ऊपर ये लांछन नहीं लगाया जा सकता, लेकिन परिस्थितियां ऐसी हो गई हैं और जो शासन को चाहिए कि कम से कम इतनी सुरक्षा जो है वो आ, किसी पेशे के लिए मुहैया कराए, वो भी कदम खींच लेती है, क्योंकि शासन जो है वो अक्सर पूंजीपतियों के, अखबारों के, टेलीविज़न के मालिकों के साथ जा खड़ा होता है।
हम्म, हम्म, हम्म। नहीं लगे। हम्म। नहीं। हम्म, हम्म। बिल्कुल सर, और क्योंकि जेएनयू में पढ़ाने की बात हो या फिर चंडीगढ़ के आपके अनुभव की बात करें या एक ट्रेवल लॉग भी था जो बहुत चर्चित हुआ है, हम इस पर भी आपसे बातचीत करेंगे, लेकिन फिलहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे। जल्द हाजिर होते हैं इस ब्रेक के बाद, आप बने रहिए हमारे साथ।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है Face To Face में। हमारे साथ लगातार चर्चा के लिए Om Thanvi जी यहाँ पर मौजूद है। सर एक बार फिर आपका बहुत स्वागत है। ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे इंडियन एक्सप्रेस से रिटायरमेंट के बाद आपने जेएनयू में पढ़ाया भी, शुरुआत क्या माने वहीं से हुई थी?
हाँ, शुरुआत कुछ समय तक तो कोई काम नहीं था, तो Facebook और Twitter और टेलीविज़न पे ज़रूर एनडीटीवी पे मैं नियमित रूप से जाता था। फिर
जी।
जे एन यू से बुलावा आया विजिटिंग प्रोफेसर के नाते वहाँ सेंटर फॉर मीडिया स्टडीज़ में पढ़ाने का, तो थोड़ा समय ही पढ़ाया, लेकिन अवसर मुझको वहाँ पे पढ़ाने का मिला।
हम्म हम्म।
और मेरे ख्याल में उस वक्त मैं एकेडमिक्स के थोड़ा करीब से चीज़ों को देखा कि किस तरीके से वहाँ मुख्यतः तो वहाँ शोध का काम ही होता है जे एन यू में, लेकिन जे एन यू तो इस देश की क्या दुनिया की मैं मानता हूँ कि शान है, भले उसको बदनाम करने की चेष्टाएं हुई हों, तो मुझको तो वहाँ काफ़ी लाभ मिला।
जी। हम्म
और बल्कि इस विश्वविद्यालय को स्थापित करने में वहाँ की थोड़ी चाहे संक्षिप्त ही सही जो दीक्षा थी वो मेरे काम आई।
हम्म। बिल्कुल। और सर एनवायरनमेंट पे भी आपने बहुत काम किया है, एनवायरनमेंट को लेकर विदेशों में यात्राएं भी बहुत की हैं इसी इशू, वहाँ के एक्सपीरियंस कैसा रहा आपका?
असल में मैं जब बीकानेर में था, यानी पहले मैं जयपुर में था, उसके बाद मैं फिर वापस बीकानेर चला गया था।
जी। हम्म।
तो बीकानेर जब मैं चला गया था तो सेंटर फॉर एनवायरमेंटल स्टडीज़ उसमें अनिल अग्रवाल और सुनीता नारायण, अब तो सुनीता नारायण वहाँ की महानिदेशक हैं, उस वक्त अनिल अग्रवाल थे, तो उन्होंने फेलोशिप शुरू की थी पत्रकारों के लिए।
हम्म। जी। जी। हम्म हम्म।
तो वो शुरुआत में ही वो फेलोशिप मुझको मिली थी और उसमें मैंने जो विषय चुना था वो ये था कि जो Rajasthan के जो पारंपरिक जल स्रोत हैं, कन्वेंशनल वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम, अलग अलग कुएँ, बावड़ियाँ, तालाब वगैरह, तो उसका अध्ययन किया था।
जी। हम्म हम्म
और उसी बहाने में Rajasthan के कई इलाकों में जहाँ पहले मुझे मौका नहीं मिला था मैं गया भी, क्योंकि फेलोशिप का पैसा सीएसी ने दिया था।
हम्म हम्म।
तो उसकी वजह से बाद में मुझको आ, आ, हमारे अनुपम भाई, बड़े भाई की तरह थे, अनुपम मिश्र, आ, अनिल अग्रवाल, सुनीता नारायण, तो बाहर विदेश में जब भी कोई आ, और देश में भी आ, कोई संगोष्ठी होती थी तो वहाँ पे जाने का अवसर मिला।
हम्म
सबसे पहले उन्नीस सौ बानवे में ब्राज़ील में रियो द जेनीरो में अर्थ समिट हुई थी, बड़ी प्रसिद्ध, सबसे पहले सिलसिला वहीं से शुरू होता है, यूनाइटेड नेशंस ने किया था।
हम्म
आ, मुझे उसमें जाने का मौका मिला। उसके बाद में जब तब और इस ढंग की गोष्ठियाँ हुई उनमें भी गया। फिर 20 साल बाद रियो में दोबारा संयुक्त राष्ट्र ने बैठक की, उसमें भी मुझे जाने का मौका मिला। और जगहों पर भी गया हूँ, पत्रकारिता के बारे में भी बहुत सी संगोष्ठियाँ हुई उनमें भी, और पर्यावरण के लिए भी काफ़ी मुझे मौका मिला।
हम्म हम्म। इसी इसी कड़ी में ये ट्रेवल लॉग था मोहनजोदड़ो जो काफी चर्चित भी रहा है।
नहीं, इस कड़ी में नहीं था। असल में South Asia Free Media Association SAFMA, SAFMA का हेडक्वार्टर लाहौर में है, तो उसके अध्यक्ष वहाँ बैठते थे, मैं उपाध्यक्ष था।
जी। जी।
तो मुझे पाकिस्तान जाना आना काफ़ी रहा, कई बार मैं गया।
हम्म हम्म।
तो बचपन से ही मेरे ख्याल में हर भारतीय का, और भारतीय का ही क्यों, सब कॉन्टिनेंट में पाकिस्तान, बांग्लादेश, सभी लोगों का, कि हम लोगों की जो अतीत की जो जड़ें हैं वो जाकर के सिंधु सभ्यता में जाके मिलती हैं।
हम्म
तो मैं कभी भी हरिद्वार वृंदावन को तीर्थ यात्रा नहीं मानता था, मानता था कि अगर कभी सही तीर्थ यात्रा हो सकती है तो हो सकती है कि आप हड़प्पा या मोहनजोदड़ो जा कर के आएँ।
हम्म जा।
तो चूँकि पाकिस्तान जाने का मुझको अवसर था, वरना तो ये होता है कि पाकिस्तान के लोग जो वहाँ कूटनीति में हैं वो आसानी से मोहनजोदड़ो का वीज़ा भी नहीं देंगे अगर भारत से कोई जाना चाहेगा तो।
हम्म हम्म। हम्म। नहीं दें। हम्म हम्म।
पर संयोग से मैं जाता आता रहता था और मुझको उसका वीज़ा मिला, तो मैं किसी समय जब कराची गया हुआ था तो होके आया, तो उस पर मैंने अपना यात्रा संस्मरण लिखा। और मुझको नहीं अंदाज़ था कि इसकी इतनी चर्चा होगी। मतलब उसमें करीब चालीस के करीब उसकी समीक्षाएं छपी और समीक्षा लिखने वालों में कृष्णा सोबती जैसी बड़ी महान साहित्यकार भी थी। अपनी पहल से उन्होंने किताब पढ़ी, वो खुद पाकिस्तान से आती थी तो पढ़ करके बहुत भावुक हुई और उन्होंने साहित्य अकादमी की पत्रिका के लिए उस पर लिखा, और भी बहुत से लोगों ने उसमें लिखा, उसकी चर्चा हो गई।
हम्म हम्म।
तो मुझको इतना पता होता कि इसकी इतनी चर्चा होगी तो मैं थोड़ा और ज़्यादा बेहतर लिख सकता था, पर वो एक तरह का यात्रा संस्मरण है और एन सी आर टी के पाठ्यक्रम में भी है।
और बेहतर। हाँ। बिल्कुल, एक, एक लंबा वक्त है जो आपने दिया है और बहुत सारी चीज़ें आपके जहन में ताज़ा होंगी, लेकिन क्या चंडीगढ़ के पल ताज़ा हैं या वो तस्वीरें आज भी जहन में हैं, क्योंकि वो आतंकवाद के दिन थे और उस वक्त आपकी मौजूदगी थी, काफ़ी साल वहाँ रहे आप।
चंडीगढ़ में तो मैंने दफ्तर जाते हुए लाशें सड़क पे देखी, और जब मैं गया भी था तो मेरी माँ ने कहा था, तब मैं बीकानेर में था, और बीकानेर से जब जनसत्ता के लिए प्रभाष जी ने मुझको कहा कि वहाँ स्थानीय संपादक का पद खाली हुआ है, अगर आप आएँ तो, तो मैं गया तो मेरी माँ ने मुझको कहा था कि बेटा कहाँ जा रहे हो, दाल रोटी तो यहाँ भी मिल रही है, यानी जैसे एक पारंपरिक ढंग से माता पिता सोचते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। सोचते हैं, हाँ।
तो मैंने तब माँ को ये कहा था कि देखिए अगर किसी को फ़ौज में भर्ती कराया है और जब मोर्चे पे जाने का वक्त आए तब आप कहें कि वहाँ जाके क्या करोगे, तो जब पत्रकारिता में आ गए हैं तो अब वहाँ पे ऐसा अवसर है जिसमें जाके नज़दीक से आप इतिहास के उस मोड़ को देख सकते हैं।
क्या करेंगे? हम्म। हम्म।
तो अब जितना भी माँ को समझाया जा सका, पर मैं जब वहाँ गया तो मुझे नहीं अंदाज़ा था कि स्थितियाँ इतनी भीषण होंगी और गनमैन साथ चलता था और वो सारी चीज़ें थीं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और लेकिन सबसे जो चीज़ जो आपने कहा कि जो याद आती है, जो चीज़ कौंधती है बार बार चंडीगढ़ के नाम से, वो ये थी कि आतंकवादियों ने परीक्षा के तौर पे पत्रकारों को कसने के लिए एक आचार संहिता बनाई थी। उसके काफ़ी अब वो इतिहास बन गया है।
हम्म हम्म।
और डराते रहते थे, सरकार को डराया, सरकार डर गई, प्रशासन को डराया, प्रशासन डर गया, यहाँ तक कि न्यायपालिका भी, यानी ऐसा कहा जाता था कि जो जज लोग हैं उनको भी वो लोग डराते हैं और
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
कई तरह की ऐसी चीज़ें हुई जो लगता था कि लोकतंत्र के कई पाए धीमे धीमे करके हिल रहे हैं। तो मीडिया बचा हुआ था, तो अब उन्होंने आखिरी हाथ मीडिया पे डाला और एक आचार संहिता लागू की और यहाँ तक तय किया कि आप क्या भाषा लिखेंगे, हमको आप आतंकवादी नहीं कहेंगे, हमको आप मिलिटेंट कहेंगे, वगैरह वगैरह कई चीज़ें थीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जनसत्ता अकेला अखबार था, हमने वो आचार संहिता नहीं मानी थी।
हम्म हम्म।
हालांकि उसमें बहुत जोखिम लिया गया था और प्रभाष जी से मैं दिल्ली जाके मिला तो मैंने कहा कि दोनों तरफ से मारे जाएंगे, अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो आतंकवादी आपको जीने नहीं देंगे, और अगर आप ऐसा करते हैं तो सरकार भी देर सवेर आपका अखबार बंद कर देगी, क्योंकि सरकार इसके लिए आपको छूट नहीं दे सकती कि आप ऐसा करें।
हम्म हम्म। नहीं दे सकते हाँ।
तो इसलिए ये मौका आ गया एक स्टैंड लेने का कि हम अब कुछ तय करें। तो उन्होंने कहा, जैसे उनकी भाषा थी, बोले पंडित अगर तुम लोगों ने तय किया है तो मैं तो तुम लोगों के साथ में हूँ।
हम्म।
तो हमने वो आचार संहिता नहीं छापी थी।
हम्म।
तो उसमें कुछ तो हमको सुविधा भी थी, क्योंकि प्रभाष जी ने अखबार के लिए जो नई भाषा गढ़ी थी उसमें कुछ शब्द तो पहले से ही हम लोग ऐसे इस्तेमाल करते थे जिससे आतंकवादियों को भी कोई तकलीफ नहीं थी।
हम्म। हम्म हम्म।
जैसे आतंकवादियों के लिए खाड़कू शब्द का इस्तेमाल करते थे, तो खाड़कू वहाँ का स्थानीय शब्द था, तो उनको लगता था कि ये ठीक है, मिलिटेंट लिखें तो ठीक है, लेकिन मिलिटेंट लिखें और बहुवचन में मिलिटेंट लिखें, जैसे और अखबारों ने चालू कर दिया था इस आचार संहिता के बाद कि मिलिटेंटों ने इतने लोगों को मारा, तो ये भाषा तो फिर अटपटी हो जाती।
हम्म। हम्म हम्म। ठीक है। हम्म हम्म। हम्म। नहीं है, बिल्कुल, हाँ।
हमें उतना समझौता नहीं करना पड़ा, लेकिन फिर भी उनकी जो आचार संहिता थी जिसमें कई शर्तें थी वो हमने नहीं माना था और हमें तो कभी कुछ तकलीफ हुई नहीं।
हम्म। हम्म। नहीं नहीं नहीं, हाँ।
और
इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया तो ठीक है, लेकिन अब डिजिटल मीडिया है, सोशल मीडिया, सोशल मीडिया के प्रचार प्रसार को आप कैसे देखते हैं? क्योंकि आपने भी यूनिवर्सिटी में इसे लेकर कोर्स भी शुरू किया है शायद।
देखिए, सोशल मीडिया में दो पहलू हैं।
जी।
एक तो व्यक्तिगत भड़ास का है, यानी आप अपनी बात कहें, अपने परिवार की बात कहें, बच्चों की तस्वीरें लगाएं, घूमने फिरने गए, तो वो तो जो चीज़ है वो सोशल मीडिया का एक दूसरा पहलू, वो पत्रकारिता नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। नहीं है, हाँ।
लेकिन अब उसी प्लेटफॉर्म पे आप देखिए कि डिजिटल जो अखबार हैं उनके ई पेपर्स आए, फिर जो आपका न्यू मीडिया है उस न्यू मीडिया में जो ऑनलाइन जर्नलिज्म शुरू हुई है, जो वायर का मैंने आपको जिक्र किया या द द प्रिंट है, बहुत सारे आ गए हैं और अच्छा काम कर रहे हैं, उनमें अच्छी चीज़ें छप रही हैं, अच्छी लोग काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म बस।
तो ये भी सोशल मीडिया का ही मैं ये मानता हूँ कि उसको अगर आप, बल्कि इसको सोशल एंड डिजिटल मीडिया या सोशल एंड न्यू मीडिया कहना बेहतर होगा, क्योंकि मीडिया तो सारा मीडिया सोशल ही मीडिया होता है।
हम्म हम्म। न्यू मीडिया कैसे? जी। हम्म हम्म हम्म।
अनसोशल, ये तो संयोग की बात है कि जो सोशल मीडिया कहलाता है वो अनसोशल हो गया है, और जो जि, जिसको सोशल होना चाहिए वो वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपनी जिम्मेदारी नहीं निभा पाता है।
हम्म हम्म। हम्म
तो ये जो नए माध्यम आए हैं जो कम साधनों में लेकिन ज़्यादा बेहतर काम कर सकते हैं, जो जिन समझौतों की बात मैंने शुरू में की थी वो कंप्रोमाइज़ इनको नहीं करने पड़ते हैं अगर ये चाहें तो।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। चाहे तो।
तो ऐसे माध्यम सामने आए हैं जिनकी बहुत कम समय में बहुत अच्छी साख प्रतिष्ठा बन गई है। लोग उनको देखते हैं, उनको गौर से सुनते भी हैं और वो अच्छा काम कर पा रहे हैं क्योंकि उनको इस तरीके के उतने समझौते करने की मजबूरियाँ नहीं हैं।
बिल्कुल सर, क्योंकि वक्त भी खत्म हो रहा है, लेकिन बहुत सारी बातें जो चाहते भी हैं कि आपसे जवाब में मिले, लेकिन एक अहम बात, वीसी होने के नाते क्या कोई अपने पर्सनल व्यूज भी रखे जा सकते हैं? क्योंकि आपने भी महापंचायत को लेकर प्रदेश की राजनीति जैसे चल रही है उस पर आपने अपनी बात रखी थी जिस पर सवाल भी उठने लगे थे ट्वीट के जरिए।
तो कई बार लोग मुझको पूछते हैं कि आपने राजनीतिक टिप्पणी कर दी, कई बार लोगों को लगता है कि शायद मुख्यमंत्री को खुश करने को कहा होगा।
जी। हम्म। हम्म हम्म।
जो मुझे जानते हैं वो तो जानते हैं कि इस तरह का नहीं है, मैं तो मिलता भी नहीं।
नहीं जी।
सच्चाई तो ये है कि मैं साल में एक या दो बार कभी जा कर के मिलता होऊंगा। लेकिन मैं सबको एक यही बात कहता हूँ कि मैं पत्रकार हूँ और पत्रकार होने के नाते मुझको पत्रकारिता विश्वविद्यालय का कुलपति बनाया गया है, तो मेरा लिखना जो है उसको तो मैं बंद नहीं कर सकता, मुझे अवसर नहीं मिलता, ये बात दूसरी है।
जी। हम्म हम्म।
अभिव्यक्ति मेरा अधिकार है, वो संविधान में भी मुझको हासिल है, नागरिक के नाते भी मुझको हासिल है।
हम्म
और अगर मैं पत्रकार हूँ और पत्रकारिता विश्वविद्यालय भी चला रहा हूँ तो मुझको बोलना चाहिए, तो मैं बोलना सिखाता हूँ, मैं चुप रहना नहीं सिखाता हूँ।
हम्म।
तो मुझको लगता था कि एक यहाँ पे बड़ी महत्वपूर्ण पार्टी है, बड़ी पार्टी है, कितनी आज़ादी के दौर से जुड़ी पार्टी है, उसमें जो भी व्यवधान आया, क्योंकि मैंने आपको बताया कि मैं तो यहाँ बत्तीस साल बाद आया, मुझे लगा कि वो संकट इनका दूर हो गया था, फिर अचानक एक आयोजन से लगा कि वही चीज़ हो रही है, मैंने उसमें एक ट्वीट किया तो लोगों को लगा कि आप वापस पत्रकार हो गए हैं क्या?
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो पत्रकार तो मैं हूँ ही, बाद में भी रहूँगा।
हुई। <laughs> बिल्कुल, बहुत शुक्रिया सर बातचीत के लिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ज्वलंत मुद्दे भी हैं, प्रदेश की बात कर लें, हम देश की बात कर लें, आपको भी लोग जानना चाहते हैं, उसे लेकर भी तमाम अहम सवालों का आपने जवाब भी दिया। बहुत शुक्रिया फर्स्ट इंडिया को वक्त देने के लिए।
धन्यवाद।
और चलिए इसके साथ Face To Face में आज के लिए बस इतना ही, दीजिए हमें इजाज़त, नमस्कार।